Hello friends, मैं rupashree और मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के video में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि finalmeritlist आने के बाद आप लोगों को कौन से Date पे क्या करना है। तो ये जो नोटिफिकेशन है इसको मैं पूरा डिटेल में आप लोगों को पढ़ के समझा रही हूँ कि किस Date पे आप लोगों को क्या करना है। इसीलिए थोड़ा अटेंटिव रहिए, क्योंकि ये जो, जो फाइनल Admission है वो भी 15 फरवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। It means कि हर एक दिन आप लोगों को अब अपडेट रहना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए वाला नोटिफिकेशन को पढ़ के समझा देते हैं। उसी के साथ ही अगर आप लोगों को मेरा video अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है।
दिया हुआ है शैक्षणिक सत्र 2020-22 में बीएड पाठ्यक्रम में नामांकन हेतु प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना। तो इस नोटिफिकेशन में फर्स्ट काउंसलिंग से रिलेटेड इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो दिया गया है। देखिए क्या लिखा हुआ है, उच्च शिक्षा निदेशालय, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग, रांची के पत्रांक, जो पत्रांक नंबर है वो दिया हुआ है, दिनांक 13/11/2020 के आलोक में शैक्षणिक सत्र 20-22 में बीएड पाठ्यक्रम के नामांकन हेतु स्नातक परीक्षा के प्राप्तांक प्रतिशत आधारित अंतिम राज्य मेधा सूची पार्षद के वेबसाइट पर प्रकाशित किया जा चुका है। इसका मतलब है आप लोगों के ग्रेजुएशन में प्राप्त प्रतिशत के आधार पर Meritlist तैयार किया गया है, जो कि jceceb बोर्ड के वेबसाइट पर अपलोड भी कर दिया जा चुका है। ये बताया गया है पॉइंट वन में। आगे है पॉइंट टू, अंतिम राज्य मेधा सूची के आधार पर प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार कार्यक्रम निम्नवत होगा। जो finalmerit list आया है उसी के रैंक के हिसाब से ऑनलाइन काउंसलिंग कार्यक्रम जो है वो होगा। Time schedule for first round online counselling for BEd 2020। देखिए Date को ध्यान से देखिए। Online registration and college filling for seat allotment. Seat allotment के लिए जो रजिस्ट्रेशन होगा और choice filling होगा वो होगा 23/1/2021 से 25/1/2021, मतलब सिर्फ और सिर्फ 3 दिन का टाइम है, ठीक है। सेकंड में है issue of provisional seat allotment letter. जो भी आप लोग कॉलेज फिलिंग करेंगे उसमें आपको एक सीट अलॉटमेंट लेटर मिलेगा, वो मिलेगा 28/1/2021 से 31/1/2021 के बीच में। मतलब ये काम भी आप लोगों का 4 दिन के अंदर हो जाएगा, issue of provisional seat allotment letter आने में, ठीक है।
तो हो सके किसी का पहले आए किसी का बाद में आए, तो घबराइएगा नहीं, ठीक है। देखिए थर्ड में क्या बोल रहा है, document verification and admission in the concern institute. इसका मतलब है जो भी प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर आपके हाथ में आएगा, उस लेटर में जो कॉलेज का नाम लिखा होगा आपको वही कॉलेज जाना है और अपना एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ से करवाना है, ठीक है। तो जो कॉलेज का नाम लिखा रहेगा उस लेटर में, वही कॉलेज जाके आपको अपना क्या करना होगा, अपना डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाना होगा। और ये भी डेट है अट्ठाईस एक दो हज़ार इक्कीस से लेके इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक, मतलब चार दिन के अंदर आपको एडमिशन ले लेना है एनी हाउ, अगर आपका फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज लॉक हो जाता है तो ओनली फोर डेज, अट्ठाईस जनवरी से लेके इकतीस जनवरी तक में फर्स्ट काउंसलिंग वाला का एडमिशन हो जाएगा। अब आगे आते हैं थर्ड पॉइंट में। थर्ड पॉइंट में बोल रहा है प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से अनुशासित अभ्यर्थियों के नामानुपरांत रिक्त रह गए सीटों पर नामांकन हेतु द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार कार्यक्रम निम्नवत है। जो फर्स्ट काउंसलिंग में जो जो स्टूडेंट का नाम आएगा लेकिन एडमिशन वो लोग नहीं लेंगे तो वो जगह खाली रह जाएगा, तो इसी के लिए जो है सेकंड काउंसलिंग भी कराया जाएगा। तो सेकंड काउंसलिंग के लिए जो टाइम पीरियड है वो है online edit in category quota obtained marks percent by all eligible candidate. वैसे कैंडिडेट जो एलिजिबल है अपना कैटेगरी कोटा और ऑब्टेन्ड मार्क्स को एडिट कर सकते हैं एक दो दो हज़ार इक्कीस से दो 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 हज़ार इक्कीस, मतलब दो दिन का समय है सेकेंड राउंड के लिए। अगर आप वैसे कैंडिडेट जो एलिजिबल है और अपना इन सब चीज़ों को सुधार करना चाहते हैं, कैटेगरी कोटा और ऑब्टेन्ड परसेंटेज। आगे बोल रहा है publication of final state merit list of second round of online counselling. तो ऑनलाइन काउंसलिंग का जो सेकेंड राउंड का जो final merit list आएगा वो आएगा चार फरवरी 2021 को, ठीक है। थर्ड नंबर में है online registration and college filling for seat allotment. तो सेकेंड राउंड का काउंसलिंग में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और choice filling for seat allotment जो होगा वो होगा छः फरवरी 2021 से आठ फरवरी 2021, मतलब तीन दिन का समय है सेकेंड काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और choice filling for seat allotment करने का। इसके बाद है issue of provisional seat allotment letter. तो सेकेंड राउंड में जो भी फॉर्म भरेंगे उनका प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर आएगा 11 फरवरी 2021 से 15 फरवरी 2021, मतलब चार दिन का समय में अंदर, चार दिन के अंदर ही जिनका जिनका सेकेंड काउंसलिंग में नाम आएगा उनका जो प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर है वो आ जाएगा। ज़रूरी नहीं कि ग्यारह को आना है तो सबको का एक ही एक ही दिन आ जाए, तो ग्यारह से पंद्रह तारीख तक का वेट करना है, ठीक है। पाँचवें नंबर में बोल रहा है document verification and admission in concern institute, और जो भी कॉलेज में आपका सीट जो लॉक हुआ है उसमें आप एडमिशन या डॉक मतलब डॉक्यूमेंट एडमिशन के टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे, वो डेट होगा 11 फरवरी 2021 से लेके 15 फरवरी 2021। आगे चौथा नंबर में बोल रहा है अभ्यर्थियों द्वारा संस्थान संस्थानों को अपनी प्राथमिकता के अनुसार पार्षद के वेबसाइट पर उपलब्ध online counselling for admission in BEd 2020 link में क्लिक कर दिए गए दिशा निर्देशों का अनुसरण करते हुए विकल्पों को भरा जाना है। विकल्पों का चयन करने की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे सीटों के आवंटन हेतु अधिक से अधिक विकल्पों का चयन करें। इसका मतलब बोल रहा है कि online counselling for BEd admission के लिए आपको वेबसाइट पे इस नाम का लिंक दिया हुआ रहेगा, उस लिंक पे क्लिक करना है और आपको अपना काउंसलिंग का फॉर्म आपको भरना है। काउंसलिंग का फॉर्म भरते समय एक चीज़ याद रखना है कि जितना भी हो सके उतना विकल्प को आप लोग भरे, मतलब हो सके कि 10 college choice filling है तो दसों में college choice filling कर दे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा सीट को भरे, ठीक है। और एक बात ध्यान रखने बोला है कि जो कॉलेज आप लेना चाहते हैं उसी कॉलेज को ऊपर डालें, मतलब आगे के जो भी लिस्ट में डालेंगे उसको आप अपने हिसाब से जो कॉलेज लेना चाहते हैं उसको डालिए, ठीक है। पाँच नंबर में बोल रहा है साक्षात्कार शुल्क अभ्यर्थियों द्वारा साक्षात्कार शुल्क पेमेंट गेटवे के माध्यम से credit card, debit card, net banking, UPI के द्वारा निम्न तालिका के अनुसार भुगतान किया जाना है, जो अप्रतिदेय मतलब नॉन रिफंडेबल होगा। आप काउंसलिंग फॉर्म भरते समय जो भी पैसा पेमेंट करेंगे, भले ही आपको कोई कॉलेज मिले चाहे ना मिले, लेकिन आपको आपका पैसा जो है वापस नहीं मिलेगा। तो देखिए किस कैटेगरी को कितना पैसा भरना है। जनरल, EWS, BC one और BC to को चार सौ रुपया भरना है काउंसलिंग फॉर्म भरते समय, ठीक है।
इसके बाद S T S C female candidate of all category, S T S C और जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं उनको दो सौ पचास रुपये भरना होगा काउंसलिंग फॉर्म भरते समय। तो बात क्लियर हो गया। General E W S B C one और बी सी टू का जो काउंसलिंग फ़ी है वो है चार सौ रुपया और S T S C female candidate of all category, सारे कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट और एस टी एस सी को जो है दो सौ पचास रुपया लगने वाला है। और एक बात, भले ही आपको काउंसलिंग में हो या ना हो, लेकिन आपका पैसा आपको रिफंड नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस नोटिफिकेशन में इतना ही। आई थिंक सो आप लोगों को पूरा क्लियर हो गया होगा कि किस डेट पे क्या करना है। जब जो डेट बोला गया है उस डेट को अपना एप्लीकेंट लॉगिन करना है और देखना है अच्छे से क्या भरना है। सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना है और कॉलेज को डालना है कि किस कॉलेज को आप आगे रखेंगे, उस हिसाब से फिलअप करना है। हड़बड़ाने का ज़रूरत नहीं है। एक दिन देख लीजिए, तेईस तारीख को निकलेगा तो तेईस को ही मत भर दीजिए हड़बड़ा के, चौबीस को देखिए, चौबीस को क्या क्या भरना है, सब जो भर रहा है उस हिसाब से भरिए। सब नहीं बताएगा तो मैं बता दूंगी, मेरे चैनल पे मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी कि कैसा कैसा भरना है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thank.